नवरात्रों में बहुत सारे लोग उपवास करते हैं, तो उनके लिए मैं शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसी स्वीट की रेसिपी जो हेल्दी होने के साथ साथ उन्हें एनर्जेटिक भी रखेगी। हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का HOME MEAL OP पर। और आज हम बनाएंगे ड्राई फ्रूट्स लड्डू, वो भी बिना चीनी, बिना गुड़, घी और मावे के। इन्हें बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है, ये बनने में बहुत ही इजी और खाने में बहुत ही न्यूट्रिशियस होते हैं। और इन्हें एक बार बनाकर 15 से 20 दिन तक इजीली स्टोर करके रखा जा सकता है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ ड्राई फ्रूट्स। आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। हमने यहाँ पर लिए हैं बादाम, कैश्यू नट्स यानी कि काजू, अखरोट गिरी, वॉलनट, कुछ रेजिन्स और थोड़े से पंपकिन सीड और वाटरमेलन सीड्स लिए हैं। सीड्स हैं वो भी बहुत ही हेल्दी और न्यूट्रिशियस होते हैं। इसके अलावा हमने लिए हैं एक कप डेट्स जिनके बीज निकालकर अलग कर दिए हैं। आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट लिया है। और इसके अलावा इनको बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट देने के लिए हमने लिया है one by four teaspoon ginger powder यानी कि सौंठ और one by four teaspoon black pepper powder, ये थोड़ी दरदरी कुटी हुई है यानी कि काली मिर्ची का पाउडर। तो चलिए अब जल्दी से शुरू करते हैं इनसे लड्डू बनाना। लड्डू बनाने के लिए ड्राई फ्रूट्स और सीड्स को one by one dry roast करेंगे एक एक मिनट के लिए, और डेसिकेटेड कोकोनट को भी ड्राई रोस्ट कर लेंगे ताकि उसकी खुशबू निकल जाए परंतु उसका कलर चेंज ना हो। पैन में डालकर बादाम को एक से डेढ़ मिनट तक ड्राई रोस्ट कर लेंगे। फ्लेम हमें लो ही रखनी है ताकि ये जले नहीं। ड्राई रोस्ट करने से जो ड्राई फ्रूट्स हैं इनकी नमी निकल जाएगी और इनमें बढ़िया सा क्रंच आ जाएगा। सभी ड्राई फ्रूट सीड्स और कोकोनट को हमने ड्राई रोस्ट कर लिया है। अब लेंगे एक मिक्सिंग जार जिसमें इन ड्राई फ्रूट्स को डालकर पल्स मोड पर चलाकर छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। आप इन्हें बिल्कुल कंटिन्यूस ना चलाएं, अदरवाइज़ इनका पाउडर बनेगा जो कि ऑयल रिलीज़ कर देगा और लड्डू का टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए इन्हें सिर्फ पल्स मोड पर ही चलाएं और बिल्कुल हल्का सा चलाएं। बादाम को हमने क्रश कर लिया है और इसे निकाल लेंगे अब एक पैन के अंदर। बादाम है वो थोड़े हार्ड होते हैं इसलिए उन्हें अलग से क्रश करें। बाकी ड्राई फ्रूट्स और सीड्स को आप एक साथ डालकर भी क्रश कर सकते हैं। आप चाहें तो क्रश करने के लिए मोर्टार का यूज़ भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को क्रश करने के बाद इन्हें भी क्रश किए हुए बादाम के अंदर ही डाल देंगे। ड्राई फ्रूट को क्रश करने के बाद मिक्सिंग जार में डालेंगे रेजिन्स, डेट्स, काली मिर्ची का पाउडर और जिंजर पाउडर और इसे अच्छे से पीसकर पेस्ट बना लेंगे। सभी चीज़ों को पीसकर बढ़िया सा पेस्ट बना लिया है और इसे भी डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स वाले पैन के अंदर। सारे पेस्ट को हमने निकाल लिया है, परंतु अभी भी कुछ पेस्ट इसमें लगा हुआ है, तो इसके लिए इसमें डाल देंगे रोस्ट किया हुआ डेसिकेटेड कोकोनट और लड्डुओं को कोट करने के लिए थोड़ा सा कोकोनट बचा कर रखेंगे और इसे भी एक बार मिक्स करेंगे और इसे भी डाल देंगे उस पैन के अंदर। सारी चीज़ों को इस तरह हाथ की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसका थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेंगे और इसे इस तरह हाथों से अच्छी तरह दबाते हुए बॉल की शेप दे देंगे, जिसे कोट करेंगे डेसिकेटेड कोकोनट के साथ और इसी तरह सारे मिक्सचर से बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। सारे मिक्सचर से हमने लड्डू तैयार कर लिए हैं। अब ये कितने टेस्टी बने हैं ये तो आप ही बताइएगा कमेंट सेक्शन में लिखकर। और हाँ, न्यूट्रिशियस और हेल्दी हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो आप भी इस बढ़िया सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और यदि रेसिपी पसंद आए तो please like share and subscribe. आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.